तो हेलो दोस्तों, मैं विनीता और मेरे किचन में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं इस टाइम पे सबसे ज़्यादा पॉपुलर और सबसे ज़्यादा ज़रूरी वाली रेसिपी आलू चिप्स, क्योंकि बहुत जल्दी नवरात्रे आने वाले हैं और नवरात्रों में तो देखिए अपने घर के बने हुए अगर आलू चिप्स मिल जाएँ तो फिर मज़ा आ जाता है। और इस टाइम पे जो है ना आलू आया हुआ है, बहुत बढ़िया वाला आलू है, एकदम बड़ा बड़ा सा नया आलू जो चिप्स बनाने के लिए एकदम परफेक्ट है। तो मैं कई तरह से बनाऊंगी, मोटे वाले, पतले वाले, जैसे आपको बनाने हो आप बना सकते हैं। और खूब सारे मैंने बना लिए हैं, पंद्रह किलो आलू के मैंने चिप्स बनाए हैं, क्योंकि इनको बनाना बहुत आसान है और झटपट ही तैयार हो जाते हैं। एक दिन के अंदर आपके चिप्स तैयार हो जाएंगे, ना आपको धूप में सुखाने की ज़रूरत है, सिर्फ पंखे के नीचे ही आप एक रात के लिए भी छोड़ देंगे ना तो सुबह तक आपको आपके चिप्स रेडी मिलेंगे। तो दोस्तों, रेसिपी शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी जाके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक कर दें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना तो बिल्कुल ना भूलें। तो आइए फिर इसको बनाना शुरू करते हैं। आलू चिप्स बनाने के लिए मैंने देखिए बड़े बड़े साइज़ का आलू लिया है और अब इसको हम क्या करेंगे, छील लेंगे। छीलने के लिए आप अपने घर के सभी मेम्बर्स की हेल्प ले सकते हैं जो भी घर में है, क्योंकि इससे आपका काम झटपट से हो जाएगा। और बड़ा साइज़ का ही आलू लेना है आपको, देख के आप लीजिए। तो आधे आलू देखिए मेरे पास ये सफ़ेद वाले आ रखे हैं, आधे आलू पीले वाले हैं। ये देखिए, छीलने के बाद आपको डायरेक्ट पानी के अंदर ही आलू को डालना है, क्योंकि आलू में बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है और अगर आप इसको ऐसा खुला ही रख देंगे ना बिना पानी के तो बहुत जल्दी आपका जो आलू है वो काला पड़ जाएगा। वो हो जाते हैं ना लाल लाल नीले नीले, वो इसी वजह से होते हैं। तो बिल्कुल आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है, आलू को बाहर आपको नहीं छोड़ना है, पानी के अंदर ही डालना है। और जब आप इसके चिप्स काटेंगे उस टाइम भी आपको पानी के अंदर ही निकालना है इनको। अच्छा, फिर एक दूसरी बात, जब भी आपको आलू चिप्स बनाने हैं तो आप किस तरह के बनाना चाहते हैं। जैसे होता है ना, एक तो थोड़ा सा मोटा वाला होता है, एक बिल्कुल बारीक जो वेफर्स होते हैं उस तरह का होता है, जैसे मार्केट में मिलते हैं। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना, बस आप मोटाई अपने हिसाब से रख सकते हैं। आपको पतले चाहिए तो थोड़ा पतला चिप्स काट लीजिए, मोटा चाहिए तो थोड़ा सा मोटा भी काट सकते हैं। मोटा काटने के लिए बस आपको हल्का सा ज़्यादा प्रेशर लगाना पड़ेगा। और ये इस तरह के जो चिप्स कटर होते हैं ना, ईजिली मार्केट में मिल जाते हैं सौ डेढ़ सौ रुपये में, और सालों साल चलते हैं ये, बार बार लेने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। तो लंबे लंबे चिप्स काटने के लिए हमें क्या करना है, लम, आलू को लंबाई में काटना है। एक तो आप आलू पहले से ही देख के बड़े साइज़ का लीजिए, दूसरा उसको लंबाई में काटिए तो आपके बड़े बड़े ही चिप्स निकलेंगे।
पतला मोटा आपको जैसा पसंद है आप रख सकते हैं। और पानी के अंदर ही आलू के चिप्स काटिए। ये मैं आपको बार बार इसलिए कह रही हूँ कि जो हमारे आलू के चिप्स काले हो जाते हैं या पीले नीले हो जाते हैं ना, वो इसी वजह से होते हैं। तो अगर आप इस तरह से पानी के अंदर डालते जाएँगे ना तो बिल्कुल आपका आलू साफ़ रहेगा। और पूरे चिप्स काटने के बाद हमें इनको दो बार कम से कम, या जब तक आपका पानी एकदम साफ़ ना आ जाए तब तक आपको आलू को धोना है। पूरा इसका स्टार्च हमें यहीं पे निकाल देना है। देखिए यहाँ पे पानी बिल्कुल मेरा साफ़ हो गया, आलू एकदम क्लीन हो गया है। अब बारी आती है इसको बनाने की। तो मैंने देखिए पतीले में ये पानी डाल लिया है और पानी में उबाल भी आ गया है। अब इसमें डालेंगे हम नमक। ये मैंने व्रत वाला ही नमक लिया है, आप बिना नमक के बना सकते हैं, लेकिन पानी में जब हम बॉईल करते वक्त अगर नमक डाल देंगे तो थोड़ा अच्छा स्वाद आता है। और ये लिए है मैंने फिटकरी, एलम जिसको बोलते हैं ना, ये ज़रूर डालिए आप। इससे क्या होगा, आपका जो आलू का चिप्स है ये कभी काला नहीं पड़ेगा। और अब इसे ढक के चार पाँच मिनट के लिए, जब तक दोबारा से पानी में उबाल ना आ जाए, हमें पकाना है। और फिटकरी सिर्फ एक ही बार डालनी है स्टार्टिंग में, बार बार नहीं डालनी। ज़रा सा दाना लगता है इसका, छोटा सा, बहुत ज़्यादा बड़ी भी मत डालिए आप। और यहाँ पे ये वाला पहला बैच हमारा रेडी हो गया है। पाँच छः मिनट हो गए हैं, इसमें एक बॉईल आ गया था और आप हाथ से मोड़ के देख सकते हैं, अपने आप आपको पता चल जाएगा। और इसी पानी में अब हम अपने बचे हुए जितने भी आलू हैं उनको भी सभी को बॉईल कर लेंगे। बस उसी तरह से जैसे मैंने बताया ना, पाँच छः मिनट या तो घड़ी में देख के या तो फिर एक उबाल आने तक आप इनको पकाइए। बहुत ज़्यादा भी अगर बॉईल कर लेंगे ना तो यहीं पे टूटने लग जाएँगे। ये देखिए इस तरह से जैसे मैंने मोड़ के देखा ना, इसी तरह से आप देख लीजिए। जब ये तैयार हो जाता है ना, उबल जाता है, तो फिर आलू टूटता नहीं है। ये देखिए, तो सारे मैंने देखिए इसी तरह से उबाल के ले लिए हैं और इनको छन्नी में अब हमने छान लिया है। अब इसे आप अपने घर की किसी भी बेड पे, चरपाई पे या डायरेक्ट नीचे फ्लोर पे भी आप चादर डाल के सुखा सकते हैं। मैंने अपने सभी पलंग पे देखिए डाल दिए हैं, डबल बेड पे, चरपाई पे, ताकि जल्दी से ये सूख जाएं। पंखे को तेज़ करके आप चला दीजिए। अगर आप दिन में बना रहे हैं तो चार पाँच घंटे में बन जाएंगे ये। रात को बनाएं तो नीचे फ्लोर पे आप चादर डाल सकते हैं। देखिए कुछ तीन घंटे के बाद इस तरह से हो गए हैं ये। अभी अच्छे से सूखे नहीं हैं लेकिन इस तरह के हो गए हैं।
जब इतना हो जाए ना तो आप किसी भी टब या प्लेट वगैरह में डाल के एक घंटे की इसको धूप दिखा सकते हैं। तो इस टाइम क्योंकि गर्मी का मौसम आ गया है तो पाँच छः घंटे में ही हमारे चिप्स रेडी हो जाते हैं। हो सकता है आपके अगर यहाँ पे मौसम थोड़ा सा ठंडा हो तो आपको पूरा दिन भी लग जाए। स्टार्टिंग में आप इनको पंखे के नीचे सुखाइए, कॉटन की कोई भी बेडशीट लेके उसके ऊपर सुखा सकते हैं। और फाइनली हमारे जो चिप्स हैं वो रेडी हो गए हैं, बहुत बढ़िया से सूख चुके हैं। और कलर आप यहाँ पे देख लीजिए, ये जो आपको येलो येलो दिख रहा है ये आलू का ही फ़र्क है। आधे आलू मैंने आपको बताया था मेरे सफ़ेद थे, आधे पीले थे, तो उसी का फ़र्क है बस। लेकिन कहीं से नीले काले लाल कहीं से आलू नहीं पड़े हैं। और साल भर दो साल भर जितना मर्जी आप रख लीजिए ऐसे ही रहेंगे कलर में, बिल्कुल इसमें कोई निशान नहीं आने वाला, कोई काला नीला इसका रंग नहीं पड़ने वाला। और अच्छे से सुखाने के बाद दो तीन घंटे धूप दिखाने के बाद एयर टाइट डब्बे में भर के इनको रख दीजिए, या जिप लोग जो बैग आते हैं प्लास्टिक के उसके अंदर स्टोर कर सकते हैं। जब आपको बीच में भी कभी लगे कि आपके चिप्स में थोड़ी नमी आ गई है तो बीच में फिर से आप इसको एक दो घंटे की धूप दिखा सकते हैं। और व्रत वाले आलू के चिप्स हमारे बन के तैयार हो गए हैं। बहुत बढ़िया चिप्स बने हैं देखिए। तो आइए अब इनको फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करते वक्त कुछ बातों को आपको ध्यान में रखना है। तेल को पहले आप अच्छे से गर्म कर लीजिए और जब तेल गर्म हो जाए उसके बाद आप गैस की फ्लेम को लो पे करके चिप्स को फ्राई कीजिए। बहुत ज़्यादा गर्म अगर धुआंधार तेल लेंगे ना तो ये क्योंकि पतला होता है आलू का चिप्स तो जल्दी से जल जाते हैं। और फटाफट से फिर आप इनको निकाल लीजिए। शुरू में एक या दो चिप्स डाल के चेक कर सकते हैं। अभी देखिए जैसे ही हमने तेल में डाले तुरंत के तुरंत तैर के ऊपर आ जाएँगे। तो फटाफट से आपको निकाल लेना है, कुछ सेकंड में ही, बस दो तीन सेकंड में ही आपको ये सारा काम करना है। ज़्यादा देर रखेंगे तो क्या होगा, ये थोड़े ज़्यादा सिक जाएंगे क्योंकि एकदम पतले पतले बनते हैं और बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगते हैं खाने में। तो इस तरह से फ्राई करते जाइए। ये मैंने दो तीन बार में फ्राई करे हैं तो मैंने आपको सारे दिखा दिए। और देखिए कितने बड़े बड़े हो जाते हैं तेल में जाने के बाद, एकदम सफ़ेद रंग में भी आप देख सकते हैं कितने अच्छे हैं। बहुत बढ़िया चिप्स बनके तैयार हुए हैं फ्रेंड्स। आप एक बार ज़रूर ट्राई करना, आपके घर में सभी को पसंद आएंगे। इतने ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बच्चों के फेवरेट भी होते हैं ये, बच्चे तो बहुत ही चाव से इनको खाते हैं। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, जल्दी हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। उम्मीद करती हूँ आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। एक बार इस तरीके से ज़रूर ट्राई करना। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया फ्रेंड्स तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करना ना भूलें।